स्वागत है आप सभी का अगबर फिर से हम्टेक हिंदी योट्यूब चैनल पर दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप हिंदी टाइपिंग नहीं जानते तो आप अपने कॉंपूटर पर या फिर लेप्टॉप में हिंदी टाइप कैसे कर सकते है दोस्तों वीडियो काफी इंट्रेस्टिंग होने वाला है दोस्तों यहाँ पर हिंदी ही नहीं गुजराती, संस्क्रीट, तमिल, तेलेकू, पंजाबी, कन्नड, उर्दू इसी 22 भासाओं में आप यहाँ पर टाइप कर सकते हैं तो बहुती कमाल का टूल है और आपको से जाके उसे डाउनलोड कर सकते हैं और इस वीडियो में भी मैं आपको बता दूँगा कि आपको कैसे डाउनलोड करना है और कैसे इसे इंस्टॉल करना है तो पूरा सेट अप जानने के लिए इस वीडियो को लास तक देखते रहिए और चैनल पर नहीं आचुके तो चैन की लिंक को फोलो कर सकते और डायरेक्टरी आप इस पेज पर पहुंच जाएंगे दोस्तों यहां पर मैंने एक आर्टिकल भी बना कर रखा है ताकि आपको इन्हें समझने में काफी आसानी हो और नीचे जितने भी सारे सेटप्स आपको दिखाए दे रहें वो सारे सेटप्स तो आप हिंदी भासा को सिलेक कर लिजिए उसे डाउनलोड कर लिजिए या फिर आप गुजराती में टाइप करना चाहते तो आप उसे भी कर सकते हैं तो मैंने यहां पर हिंदी और गुजराती दोनों को यहां पर डाउनलोड करके रखा है और हां दोस्तों एक ज़रूरी की जरूरत पड़ेगी दो सेटप की जरूरत पड़ेगी तो पहले आपको Google Input Tool Setup को डाउनलोड करना है दूसरा आपको हिंदी या फिर गुजराती या फिर कोई भी बासा में आप सिलक करते हैं उसे सिलक करना है तो आई होप आप समझ चुके होंगे की आपको दो सेटप डाउनलोड करने हैं फिर भी आपको कोई पेस्टन है तो आप मुझे कमेट सेक्शन में बता सकते हैं ओकी दोस्तों तो इसको इंस्टॉल करना भी बहुत ही आसान है बहुत ही सिंपल सा जो नॉर्मल हम सेटप इंस्टॉल करते हैं ठीक उसी तरह का यहां पर आपको सेटप मिल जाएगा जैसे आप यहां पर डबल क्लिक करेंगे कुछ पर आपको सारी भासाय धिख जाएगी मैंने यहाँ पर आपको थोनों बॉच्छ YA अगर सेटॉप इंस्टॉल होने के बाद भी यहाँ पर आपको लेंग्विज नहीं दिखाई दे रही है तो इसके लिए आपको सबसे पहले control panel में जाना है दोस्तों यहाँ पर आपको एक option दिखाई दे रहा है clock languages and regional तो उस पर click कर दिजी और यहाँ पर आपको regional language पर click कर देना है और यहाँ पर keyboard and languages का option दिखाई दे रहा है उस पर click कर दिजी यहाँ यहाँ पर आपको change keyboard का option दिखाए दे रहा है यहाँ पर आपको language bar का जो option मिल रहा है यहाँ पर hidden होगा तो यहाँ पर आपको कोई भी language bar नहीं दिखाए देगा अगर आप उसे enable कर देंगे तो यहाँ पर वो बार so हो जाएगा आपके computer में और general के option में दोस्तों आपने जितनी भी यहाँ पर languages install की हुई है वो यहाँ पर आपको so हो जाएगी तो फिलाल यहाँ पर मैंने language गुजराती और हिंदी ही select की हुई है तो यहाँ पर मैं इसे cancel कर देता हूँ और मैं आपको दिखा देता हूँ कि आप कैसे इसे यूज करेंगे तो जैसे आप यहाँ पर हिंदी को या फिर गुजराती को select करते हैं उसके बाद जैसे उस भासा को आप select कर लेंगे तो पास में आपको एक छोटा सा icon दिखाए देगा जो की Google Input Tool का है तो जिस भी language को आप select करेंगे पास में आपको Google Input Tool का option दिखाए देगा अगर आपने वो select नहीं किया होगा तो आपको Google Input Tool option नहीं दिखाए देगा तो आप language select करने के बाद वहाँ पर एक बार जरूर से click कर दीजिए पास में जो icon है उसके और select होने के बाद यहाँ पर आप बहुत ही आसानी से typing कर पाएंगे जैसे कि यहाँ पर मैं आपको गुजराती में भी type करके दिखा रहा हूँ और हिंदी में भी type करके दिखा रहा हूँ और दोस्तों आप notepad के अलावा यहाँ पर word, excel में भी लिख सकते हैं या फिर आप अपने blog लिखते हैं या फिर आप facebook में आपने article लिखते हैं तो आप वहाँ पर भी लिख सकते हैं और यह font सभी जगा पर काम करेंगे तो I hope आपको यह वीडियो पसंद आया होगा और पूरी तरीके से आप इस वीडियो को समझ चुके होंगे अगर फिर भी कोई बात मुझसे जूट गई हो और आपको कुछ चीजे समझ में नहीं आ रही है तो आप मुझे comment section में पूछ सकते हैं मैं definitely उनका answer दूँगा अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगता है तो please इस वीडियो को like कर दीजिगा चैनल को subscribe कर देजा और इस वीडियो को जादा से जादा share किजी अपने WhatsApp ग्रूप में या फिर Facebook में ताकि और लोग भी जान पाए कि अपने computer में और भी भासाओं में हम typing कर सकते हैं सो मैं मिलता आप से अगली वीडियो में थांक यू व मुझा एंड बूब बाई